हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं Abhay Kumar Shukla, railway group D employee, आप सभी का अपने चैनल STUDENT FEVER में स्वागत करता हूं। आज का जो टॉपिक है वह है RRC GROUP D के बारे में, ठीक है। तो इस पर विस्तृत बातें होगी कि क्या रहेगा कट ऑफ, कैसा जा सकता है, finalmerit क्या होगा, या अभी बहुत सारे ऐसे बच्चे बोल रहे हैं कि यहाँ का कट ऑफ कम जाएगा, तो क्या ऐसा होगा। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आगे आपके जो GROUP D के बारे में एक एक अपडेट मैं देता रहूँगा। जैसे कि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनका यह कहना है कि सर क्या उसमें क्वार्टर का क्या फैसिलिटी है, बहुतों को ऐसा लग रहा है कि क्वार्टर नहीं मिलता है, कि सेपरेट मिलता है कि नहीं, सैलरी क्या है, या वर्क कैसा है, वर्कलोड कैसा है, डीबी में कैसे हुआ, या और भी जैसे कि रनिंग कैसा है, हार्ड या स्लो, मैं सभी बात आगे बताऊंगा। तो आइए, इसमें पहली बात कट ऑफ का होगा कि क्या, तो बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको यह टेंशन हो रहा है कि कट ऑफ बहुत कम जाएगा और वह बहुत हैप्पी हैं। तो ऐसा कभी नहीं समझे, ऐसा क्यों, तो आप स्वयं इसका अपने आप ही सोच सकते हैं कि ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ। जैसे मान लीजिए कोई भी एक ऐसा बोर्ड का आप देखिए तो नॉर्मल सा अगर किसी बोर्ड का बात करते हैं तो वहाँ पे 6 लाख से 7 लाख, 8 लाख, 9 लाख फॉर्म गिरे हुए हैं, ठीक है। इतने बच्चे ने फॉर्म अप्लाई किया और आप बोल रहे हैं कि 60% ही अटेंडेंस जा रहा है सर, तो कट ऑफ कम जाएगा। तो आप बताइए 6 लाख में से 60% अगर आप करते हैं तो 3,60,000 बच्चों ने एग्ज़ाम दिया, ठीक है। जब 3,60,000 बच्चों ने एग्ज़ाम दिया और आपका वहाँ पे सीट कितना है, मैक्सिमम 2 से 3 हज़ार, ठीक है, 3,000 4,000 मान लेते हैं। अगर 4,000 भी सीट है तो हमको तो वह 4,000 टॉप बच्चे ही ना चाहिए, ठीक है। और दूसरा बात यह कि इसमें कोई मेंस नहीं होने वाला है, कोई टाइपिंग, कोई साइको, कुछ नहीं, यानी फाइनल आपका सिलेक्शन जो है वह इसी पे बेस्ड है। जो रनिंग्स है, रनिंग का जो शेड्यूल है या जो 35 केजी लेकर दौड़ना है, वो बहुत ही आसान है, उसमें कोई नहीं छटता है। लगभग मैक्सिमम बच्चे जो है वह उसमें पास कर जाते हैं। मैं बताऊंगा कि मेरे टाइम कितने बच्चे छटे थे, अगर आप उस डाटा को जब सुनिएगा तो आप चौंक जाइएगा। कोई ऐसा बच्चा नहीं है जो मेडिकल और डीवी में छटता हो। मान लीजिए कि अगर जहाँ 200 का रनिंग हो रहा है उसमें 2 बच्चे अगर छट भी जाते हैं तो उनको कोई आप खास इशू नहीं रख सकते हैं। तो मैं तो यही बोलूँगा कि अगर आप मेरा बात सजेशन मानते हैं तो जो बच्चा जिसका थर्ड एंड थर्ड फेज और फोर्थ फेज नहीं हुआ है, या जो कल से आगे जो भी एग्ज़ाम जिनका होने वाला है, उनसे मेरा यही रिक्वेस्ट रहेगा और मैं यह सजेशन भी दूंगा कि आप मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चन बनाइए और मैक्सिमम स्कोर लाने की प्रयास कीजिए, क्योंकि आप खुद ही समझिए एक ही एग्ज़ाम पे आपका मेरिट बनने वाला है। और पहले क्या था, जैसे हम लोग के टाइम जो मेरिट गया था बहुत हाई गया था उस समय भी, तो उस समय सोचिए आप 2018 में जो यह ऑनलाइन ट्रेंडिंग था वो बहुत कम था, बहुत सारे कम ऐसे बच्चे थे जिनको डायरेक्ट ऑनलाइन से यानी हेल्प मिलता था, एनालिसिस वगैरह हुआ या एक्यूरेट क्वेश्चन वगैरह ये सब, या और ज़्यादा पढ़ने का सुविधा उतना ज़्यादा नहीं था। अभी जो बच्चे हैं, जैसे आप ntpc में देख सकते हैं, ntpc का जो लेवल 5 3 4 3 2 हुआ उसमें बहुत अच्छे खासे स्कोर किए हैं टफ एग्जाम होते हुए भी। इसका मतलब यह है कि बच्चा जो है वह अच्छे खासे टैलेंटेड बच्चे आ गए हैं मार्केट में और उनसे वह आपसे भी फाइट करेंगे। ऐसा नहीं है कि जो ntpc दिए हैं वह नहीं फाइट करेंगे, वो भी फाइट करेंगे। तो आपका लड़ाई तो उनसे भी है, तो आपको ऑलरेडी अच्छा करना होगा। तो इसलिए मैं यह सजेशन दूंगा कि आप इसे हल्का में ना लें और ये ना समझें कि कट ऑफ बहुत कम जाएगा। आप एकदम अपना द बेस्ट देकर आएँ। और जहाँ तक कट ऑफ की बात है तो मेरे अनुसार से अगर आप यूआर कैटेगरी में हैं तो आप पैंसठ प्लस अगर रॉ स्कोर करते हैं सत्तर के आसपास तो आपका सीट एक कंफर्म हो सकता है। किसी किसी बोर्ड में जैसे पटना वगैरह हुआ, इस सब में थोड़ा सा हाई जाने का चांस है। हाई जाने के पीछे भी क्या कारण है, तो इसके पीछे देखिए, जैसे कि हम लोग ने भी इस फॉर्म को अप्लाई किया है क्योंकि उस समय मेरा अभी फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ था, यानी हम लोग का ज्वाइनिंग नहीं हुआ था। अभी मैं इस एग्ज़ाम को नहीं दूंगा, मैं तो एग्ज़ाम स्किप कर दूंगा क्योंकि ऑलरेडी जब अगर हम इसमें जॉब कर रहे हैं तो क्यों इसको करूँगा। तो देखिए बहुत सारे ऐसे मेरे दोस्त हैं गुवाहाटी जोन में ही जो कि अब पटना से अप्लाई किए, तो उनको क्या करना है कि वहाँ से यहाँ आना है, तो वो ज़्यादा आपको इफेक्ट नहीं करेंगे कट ऑफ में, जो ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं उनको उतना टाइम नहीं मिल रहा है इसके प्रिपरेशन के लिए। लेकिन आपको सबसे ज़्यादा इफेक्ट अगर कोई करेगा तो वह बच्चा जो ntpc के प्रिपरेशन में था वह डायरेक्ट आपको इफेक्टेड इफेक्ट करेगा और इससे आपको थोड़ा सा इफेक्ट होगा कट ऑफ को लेकर के, ठीक है। तो मेरा यही सजेशन रहेगा कि आप अभी भी जो टाइम बचा हुआ है, जो बच्चे नहीं दिए हुए एग्जाम, वो अपना द बेस्ट दें और ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास करें कि मार्क्स ज़्यादा से ज़्यादा लाएँ, ठीक है ना। इस तरह से फाइनल कट ऑफ जो है आपका, अगर यूआर कैटेगरी में अगर रॉ मार्क्स आप पैंसठ से सत्तर के आसपास लाते हैं तो आपका यहाँ से सिलेक्शन श्योर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए क्यों मैं पैंसठ से सत्तर बोल रहा हूँ, तो इस बार जो है वह मेरे अनुसार से नॉर्मलाइजेशन ज़्यादा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि अब रेलवे जो है नॉर्मलाइजेशन को लेकर बहुत सख्त हो गया है कि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनके साथ इंसाफ नहीं हो रहा था। अगर वह सत्तर भी लाते हैं, पचहत्तर भी लाते हैं और वह उनका फाइनल नॉर्मलाइजेशन में एक से दो नंबर ही बढ़ता था तो नहीं हो पाता था उनका सिलेक्शन। तो इसीलिए प्रयास किया गया है कि कम से कम नॉर्मलाइजेशन हो, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा को अपॉर्चुनिटी मिले और जो अच्छा है, जो टैलेंटेड है। तो हम यही बोलेंगे कि आप अभी भी अगर जो बचे हुए हैं वो सिक्सटी फाइव सेवेंटी के आसपास रॉ मार्क्स लाने की प्रयास कीजिए और फिर आपका हो जाएगा सिलेक्शन। चलिए नेक्स्ट वीडियो मैं बनाऊंगा, उसमें आप सभी को यह बताऊंगा कि उसमें क्या आपको रनिंग का क्राइटेरिया क्या है, कितना आसान है या कितना टफ है। उसको लेकर ज़्यादा सीरियस नहीं होना है, उसमें बहुत आसानी से आप निकाल सकते हैं। इसलिए अभी जो है उस पर आप फोकस करें और ये सब चक्कर में ना पड़े कि कट ऑफ कितना कम जाएगा या हाई। तो इसलिए चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों से शेयर जरूर कीजिएगा। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।